जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education your future में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं समास। समास से आपके एग्जाम में कुल टोटल दो नंबर का पूछा जाएगा, ठीक है। ये प्रश्न होगा बारहवां, बारहवें नंबर प्रश्न में बोला रहेगा निम्नलिखित समास पदों में से किसी एक पद का नाम सही समास विग्रह कीजिए। तो कुछ इस तरीके से आपका प्रश्न होगा, दो खंड में होगा, क और ख। क जो नंबर, क नंबर का जो प्रश्न होगा वो हाफ हाफ नंबर का होगा, अर्थात टोटल एक नंबर का होगा। और ख नंबर का जो प्रश्न होगा ये टोटल एक नंबर का होगा, अर्थात दो नंबर का प्रश्न यहाँ से आने वाला है। अर्थात क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व होगा वह दो नंबर का आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। और समास से रिलेटेड प्रश्न यहाँ पर पूछे जाएंगे। अब बात आती है समास, आप कौन कौन सा समास तैयार करें, तो सिर्फ आपको तीन ही समास तैयार करने हैं, वो मैं आपको ट्रिक के माध्यम से समझा दे रहा हूं, ठीक है। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर दीजिए। चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि इस चैनल पर आपका फ्री में पूरा कोर्स कराया जा रहा है बिना एक रुपए चार्ज लिए। यदि आप चाहते हैं आपका रिजल्ट 90% प्लस बने आपके Board exam में, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें, क्योंकि यहाँ पर ऐसे ही तैयारी कराई जाती है। अभी यहाँ पर दोस्तों Board exam से रिलेटेड हर अपडेट भी दिया जा रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि यहाँ पर आपको अपडेट भी मिलते रहते हैं, ठीक है। चलिए, प्रश्न तो यहाँ पर ऐसे आएंगे, लेकिन बात है कि हम कैसे पहचानेंगे कि कौन सा टेंस कैसे, हाँ सॉरी टेंस की बात मैंने कर दिया यहाँ पे, इसके पहले मैं टेंस पढ़ा रहा था, टेंस का वीडियो बनाया था इसलिए दिमाग में आ गया। कैसे आप पहचानेंगे कौन सा समास कैसा है, ठीक है। तो चलिए हम समास पर फोकस करेंगे क्योंकि हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे समास, ठीक है। समास को कैसे पहचानेंगे, तो चलिए अभी हम पहले यहाँ पे समास को समझा लेते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चनों को यहाँ पर कराते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर सिर्फ तीन समास पढ़ना है। पहली समास है अव्ययी भाव, ठीक है, अव्ययी भाव। दूसरा है आपका द्विगु समास और तीसरा है आपका बहुव्रीहि समास, ठीक है। तो चलिए इसी समास को हम देख लेते हैं, ठीक है। पहला है आपका अव्ययी भाव, दूसरा है द्विगु, तीसरा है बहुव्रीहि समास। अब इन समासों को पहले हम समझेंगे कि कैसे इसका पहचान किया जाएगा, कैसे समास विग्रह किया जाएगा संस्कृत में, ठीक है। तो चलिए हम पहचानना बताते हैं। देखिए, अगर उपसर्ग लगा हो, शुरू में उपसर्ग लगा हो तो वो क्या हो जाएगा, अव्ययी भाव समास। कहने का मतलब, उपसर्ग का मतलब जैसे शुरू में अनु, आ, अति, प्रति, ठीक है, कु, ऐसे लग जाएं, प्रत्येक, जैसे आपके ऐसे होते हैं ना, और ऐसे वर्ड आपको दिख जाए तो समझ लीजिए उस ये क्या है, उपसर्ग वाले वर्ड है। और उपसर्ग वाला जब भी वर्ड दिख जाए तो समझ लीजिए क्या है, अव्ययी भाव समास है। एग्जाम्पल समझना चाहेंगे, चलिए पहले हम आपको एग्जाम्पल देते हैं। जैसे और एक बात आता हूं, जैसे यथा शब्द पहले लगा रहे, जैसे यथाशक्ति होता है, ठीक है, यथा शक्ति। तो यथाशक्ति में अगर हम आपसे बात करें कौन सी समास है, तो यथाशक्ति में अव्ययी भाव समास है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, उपसर्ग लगा है। क्या लगा है, उपशक्ति के पहले एक उपसर्ग लगा है, और जब उपसर्ग लग जाएगा तो वहां पे क्या हो जाएगा, वो अव्ययी भाव समास हो जाएगा। ठीक है, जैसे होता है प्रतिदिन, प्रतिदिन, तो दिन के पहले प्रति लग गया ना, नहीं दूसरा दिन, समीप की बात की जा रही है, तो उसी यथाशीघ्र, जैसे यथाशीघ्र, यथाशीघ्र, यथाशक्ति, तो क्या होता है उसी के समीप की बात की जाएगी, जब भी उसके निकट की बात की जाएगी तो वह क्या हो जाएगा, अव्ययी भाव समास हो जाएगा। क्लियर हो गया? अभी पूरा मैटर क्लियर हो जाएगा, टेंशन ना, पहले वीडियो में बने रहिए आप। देखिए मैं ट्रिक के माध्यम से समझाने का यहाँ पे प्रयास कर रहा हूँ। अब दूसरा आपको पढ़ना है द्विगु समास, यहीं से आपके एग्जाम में प्रश्न बनेंगे, अव्ययी भाव, द्विगु और बहुव्रीहि से। ठीक है, अब आपके सामने अगर पूछ लिया जाए कि द्विगु समास की पहचान क्या है, तो हम समझाते हैं। देखिए अगर संख्या वाला शब्द दिखे, पहला शब्द संख्यावाचक दिखे, पहला अक्षर संख्या से रिलेटेड दिखे, काउंटिंग से रिलेटेड दिखे, तो समझ जाइएगा वो क्या है, द्विगु समास है। कहने का मतलब जैसे नौ रात्र संस्कृत है तो यहाँ पे हलंत आएंगे, नवरात्र, तो शुरू में क्या लग गया, नौ। नौ क्या है, काउंटिंग शब्द है, गिनती वाली शब्द है, ठीक है, गणित की शब्द है। ऐसे गणित के शब्द जब दिख जाएंगे तो समझ लीजिए वो क्या है, द्विगु समास है। ठीक है, जैसे एक और एग्जाम्पल हम क्या दें, जैसे त्रिभुवम, ठीक है, तो त्रिभुवन यहाँ पे क्या आ गया, त्रि आ गया। त्रि का मतलब गिनती मारा तीन, त्रि से क्या पता चल रहा है, तीन पता चल रहा है, तो वह क्या हो गया दोस्तों, ये हो जाएगा आपका द्विगु समास। ठीक है, चले जैसे देखिए एक एग्जाम्पल होता है शताब्दी। शताब्दी क्या हो गया दोस्तों, शत, शत मतलब होता है सौ, जैसे बोलते हैं शत प्रतिशत, शत प्रतिशत मतलब सौ होता है। ठीक है, शत का मतलब सौ, तो शत आ गया, अर्थात यह क्या हो जाएगा दोस्तों, द्विगु समास। जिसमें काउंटिंग वाले शब्द आ जाए, गिनती वाले शब्द आ जाए, वह क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका द्विगु समास आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल और करा दूं, चलिए एक मैं एग्जाम्पल त्रिफला, एग्जाम्पल और कराता हूं, त्रिफला, तो तीन फला, यहाँ देखिए त्रिफला, त्रि आ गया, अर्थात ये क्या हो जाएगा, द्विगु समास हो जाएगा। ठीक है, अब बात आती है बहुव्रीहि की समास की। बहुव्रीहि समास क्या होगी, ये विशेषता बताता है। ये क्या बताता है, विशेषता बताता है। जैसे विशेषता के अंतर्गत मैं आपको एक दो एग्जाम्पल समझा दूं। जैसे मैं बोल दूं पीताम्बर, क्या बोल दूं, पीताम्बर। पीताम्बर का मतलब पीले वस्त्र वाला, पीले वस्त्र वाला कहने का मतलब जैसे श्री कृष्ण, तो यहां पर हम इसका क्या, इसको क्या बोल सकते हैं, बहुव्रीहि समास। अगर हमसे आपसे पूछ लें पीताम्बर में कौन सा समास है, तो दोस्तों पीताम्बर अर्थात ये क्या कर रहा है, पीले वस्त्र वाले को क्या कर रहा है, इसकी विशेषता बतला रहा है, उस वस्त्र की क्या कर रहा है, विशेषता बतला रहा है, विशेषण है, तो अर्थात हम कह सकते हैं क्या ये बहुव्रीहि समास हो जाएगा। जैसे नीलकंठ, क्या है, नीलकंठ, संस्कृत है तो कंठ कर दीजिए, नीलकंठ अर्थात नीला है कंठ जिसका, अर्थात भगवान शिव। तो यहाँ पर भगवान शिव, नीला है कंठ जिसका अर्थात भगवान शिव, तो ये क्या हो गया दोस्तों, ये किसी दूसरे की विशेषता बता रहा है, तो यह क्या हो जाएगा, बहुव्रीहि समास। मेरे कहने का मतलब समझ आ गया। जैसे एक एग्जाम्पल और लेते हैं, लंबोदर, लंबोदर, लंबोदर मतलब लंबा हो उदर जिसका अर्थात भगवान गणेश, तो ये क्या हो जाएगा, लंबोदर बहुव्रीहि समास हो जाएगा। क्लियर हो गया। अब आप यहाँ पे समास पहचानना सीख गए। अब बात आती है कि इसका हम समास विग्रह करेंगे कैसे। तो समास विग्रह का मतलब उसी को संस्कृत में चेंज कर देना होगा। जैसे अभी मैं एक एग्जाम्पल यहाँ पे कराऊं, जैसे प्रतिदिन, मैंने बताया कि प्रतिदिन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जैसे आपसे पूछ लिया जाए प्रतिदिनम, दिनम कर दीजिए, संस्कृत है क्योंकि प्रतिदिनम, प्रतिदिनम में कौन सा समास है, तो इसके पहले क्या लग गया, प्रति। मैंने क्या होता है, जब भी उपसर्ग लगाओ, उपसर्ग नहीं जानते तो उपसर्ग के बारे में हिंदी में वीडियो बना दिया गया था, उपसर्ग क्या होते हैं, प्रत्यय क्या होता है, ये आपको शुरू में ही बता दिया गया था हिंदी में, ठीक है। अगर हिंदी आप पढ़े होंगे तो संस्कृत आपको काफी अच्छे से समझ में आ जाएगा। प्रति, अब यहाँ पे उपसर्ग लगा है तो प्रतिदिनम, तो प्रतिदिनम का मतलब होता है प्रतिदिनम, प्रति का मतलब देखिए मैंने क्या होता है, अव्ययी भाव में समीप की बात की जाए, उसके निकट की, तो प्रतिदिनम मतलब दिनम दिनम, अगला दिन, प्रतिदिन मतलब रोजाना, तो दिनम दिनम यहाँ पे क्या हो जाएगा, दिनम दिनम, ठीक है, दिनम दिनम यही हो जाएगा प्रतिदिनम। तो इसका संधि विच्छेद करेंगे दिनम दिनम प्रति, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, इसका समास विग्रह हो जाएगा। एक और समझाता हूं आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए जैसे दे दिया जाए उपनगरस्य, क्या दे दिया जाए, या उपनगरम, ध्यान दीजिए ये दे दिया जाए। अब इससे में पूछा जाए कौन सा समास है, तो मैंने क्या होता है, उप लग गया। उप क्या है दोस्तों, उपसर्ग है। क्या है, उपसर्ग। देखिए नगरम, नगर मीन्स होता है कोई स्थान हो गया नगर, तो उप लग गया, तो ये क्या हो रहा है, अब उसकी मतलब ये क्या हो जा रहा है, उपसर्ग हो जा रहा है। जिसमें उपसर्ग लगा हो वो अव्ययी भाव समास हो जाता है। अगर हम इसकी व्याख्या, सॉरी, समास विग्रह करें तो क्या होगा, समास विग्रह मतलब उप मतलब होता है समीप, क्या होता है, समीप, और नगरम मतलब क्या होता है, नगर, ठीक है। तो इसका जब हम समास विग्रह करेंगे, संस्कृत में करेंगे तो लिखेंगे नगर का कर देंगे नगरस्य, ठीक है, और उप मतलब होता है समीप, तो समीपस्य कर देंगे, ठीक है, इतना समझ आ रहा है ना, या समीपम कर देंगे, क्लियर हो गया। तो नगरस्य समीपम ये हो जाएगा अव्ययी भाव समास। द्विगु समास मैंने आपको समझा ही दिया है। द्विगु समास का मतलब उसमें गिनती दिखेगी, पहला अक्षर क्या होगा? गणित का होगा, काउंटिंग वाला होगा, जैसे त्रिलोकी, तो त्रिलोकी मतलब तीन लोकों का समाहार, ठीक है, इसमें समाहार की बात की जाएगी, तीन लोकों का समाहार, तो यहाँ पे त्रिलोकी मतलब त्रणाया लोकाम समा समाहार, क्या कर देंगे? त्रणायाम यानी जिसके त्रिनेत्र हो, लोकानाम लोक मतलब देखने वाला, समष्टि या समाहार, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों कुछ इस तरीके से आपका समास। अब हम समझेंगे इसके एग्जाम्पल्स को जो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन कराए थे, ठीक है। देखिए प्रतिदिनम त्रिभुवम यशोधन, तो देखिए प्रतिदिनम, यहां पर आप समझने का प्रयास करिए, यहां पर मैंने एग्जाम्पल लिया है प्रतिदिनम, तो प्रतिदिन मैंने बताया क्या प्रति लग गया तो क्या हो जाएगा? अव्ययी भाव समास। त्रिभुवन तो त्रि लग गया, अर्थात कौन सा समास हो जाएगा? गिनती का शब्द आ गया, द्विगु समास। यशोधन क्या है दोस्तों, मैंने एग्जाम्पल यहां पे लिया है यशोधन, तो यशोधन में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास। कौन सा समास है दोस्तों? बहुव्रीहि समास, क्योंकि आपको तीन ही समास पढ़ने हैं, अव्ययी भाव, द्विगु। अब अव्ययी भाव और द्विगु नहीं मिलेंगे तो सीधा समझ में आ जाएगा कि कौन सा समास होगा हमारा, बहुव्रीहि समास होगा। और बहुव्रीहि समास क्या होता है? किसी दूसरे की क्या करता है? विशेषता बताता है, ठीक है। तो यह हो जाएगा हमारा हो जाएगा बहुव्रीहि समास। यशोधना मतलब क्या होता है? यश एवं धन, यस्य जिसके पास बहुत ज्यादा धन हो वह क्या होता है? राजा, अर्थात यशोधना बहुव्रीहि समास, ठीक है। अब देखिए दोस्तों नवरात्र में कौन सा समास है? नवरात्र में तो यहाँ देखिए पहला काउंटिंग का दिख रहा है, गिनती दिख रही है नवरात्र, यानी नौ रातों का समाहार, ठीक है। तो अर्थात क्या हो जाएगा ये द्विगु समास। मैंने क्या होता है जिसमें काउंटिंग वाले सब दिख जाए वो क्या होता है दोस्तों? द्विगु समास होता है। तो ये क्या हो जाएगा? नवरात्र द्विगु समास हो जाएगा, अर्थात नौ रातों का समाहार। क्लियर हो गया? या लिख सकते हैं आप नवाणाम रात्राणाम समाहार, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको काफी अच्छे से समझ में आ गया। तो इस वीडियो में बस इतना ही, हम आपसे मिलेंगे अब अगले वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन अर्थात क्वेश्चन नंबर थर्टीन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।